शुक्र का मार्गी होना आपके लिए क्या बेहतर परिणाम लेकर आ रहा है अगर आप मकर राशि के हैं तो। मकर राशि यानी आपकी राशि के स्वामी हो गए शनिदेव। राशि चक्र की दसवीं राशि है। मकर राशि अपने लक्ष्यों को पाने के लिए हमेशा नजर अपने लक्ष्य पर बनाकर रखते हैं। कहते हैं कि आप एक कड़ा संकल्प ले लेते हैं कि हमें ये करना ही करना है, और फिर अपने संकल्प से पीछे नहीं हटते, अपनी बनाए गए नियमों का पालन करते हैं, सिद्धांतों पर चलते हैं और बड़ी से बड़ी मुश्किलें, परेशानियां जब आती हैं तो उससे लड़ने के लिए तैयार रहते हैं। मकर राशि वालों के लिए शुक्र पांचवें और दसवें भाव के स्वामी हैं। शुक्र कर्क राशि में मार्गी हो रहे हैं सातवें भाव में। मकर राशि वालों के लिए शुक्र कुछ अद्भुत परिणाम लेकर आएगा। आपके करियर के सिलसिले में आपको विदेश जाने के अवसर मिल सकते हैं, विदेश से संपर्क जुड़ सकता है, विदेशी नौकरी मिल सकती है, कुछ अच्छे दोस्त बन सकते हैं जिनकी मदद से आप आगे जा सकते हैं, आपके दोस्त आपको लाभ पहुंचा सकते हैं। आप बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। शुक्र आपको मिला जुला फल देगा। आप उदार स्वभाव के यानी बड़े दिल के इंसान होंगे, लोकप्रिय होंगे, लोग आपकी बात करेंगे, जनता के बीच में आपकी छवि क्रिएट होगी। थोड़े से चिंतित रहेंगे काम को लेकर, लेकिन काम फिर भी अच्छा चलेगा। साधु, संत, धर्म, ये ऐसे लोगों से आपकी रुचि बढ़ेगी, इनका सम्मान करेंगे, बड़ों का सम्मान करेंगे, प्रेम से बात करेंगे, भाग्यवान होंगे, चंचल होंगे, विलासी होंगे, थोड़े से नटखट भी होंगे, गीत संगीत कला के प्रति ज़्यादा रुझान होगा। थोड़े से प्रयास भी आपको आराम देने वाली चीज़ों को प्राप्त करने के लिए काफ़ी होंगे। थोड़ी सी मेहनत से आप बड़ी-बड़ी चीज़ें अपने मन की इच्छाओं को पा सकते हैं। आपकी व्यवहार कुशलता, आपकी चालाकी, आपकी चतुराई से लोग खुश हो जाएंगे या ऐसा कह सकते हैं आपके प्रभाव में आ जाएंगे। देखने में काफ़ी आकर्षक होंगे, जहां जाएंगे आपकी एक अच्छी इमेज बनेगी। आप एक अच्छे कलाकार हैं तो कलाकार की कद्र होती है तो आपकी कद्र होगी। आप टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया, गायन, कुछ बजाना, कुछ गाना, इन सब में कोई रुचि रखते हैं तो अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। करियर के लिहाज से अच्छा साबित है, नौकरी में अच्छे अवसर मिल रहे हैं, बेहतरीन परिणाम शुक्र लेकर आ रहे हैं। आप अपने लक्ष्यों को वक्त पर पूरा कर पाएंगे। काम के सिलसिले में घूमना फिरना, विदेश यात्रा, देश की यात्रा होगी, फलदायी होंगे। करियर आपका आपको संतुष्टि देगा। आपके जो सीनियर हैं उनसे भी आपके रिश्ते अच्छे बने रहेंगे, आपके काम की तारीफ होगी, मान सम्मान पाएंगे, पद प्रतिष्ठा और धन की वृद्धि होगी। आपका भाग्य आपको लगभग लगभग सफलता दिला रहा है।
कई जगह पे चुनौतियाँ आएँगी, लेकिन चुनौतियों से लड़कर आप आगे भी बढ़ेंगे। कई जगह पे कुछ चुनौतियाँ आपको पीछा, पीछे छोड़ देंगी, यानी आपको नुकसान भी देंगी। खतरा भी है, लेकिन कहते हैं आप खतरों के खिलाड़ी हैं तो निकल जाएँगे कैसे तैसे आगे। आर्थिक जीवन के लिए देखा जाए तो आपके लिए अच्छी रहेगी, क्योंकि काम धंधा अच्छा है, पैसा अच्छा आ रहा है तो पैसा भी आएगा, परिवार भी अच्छा रहेगा। पैसा कमाने के लिए अच्छा है, बचत भी थोड़ी बहुत कर पाएँगे, इन्वेस्टमेंट भी कर पाएँगे, प्रमोशन भी होगी, मन चाहा ट्रांसफ़र भी होगा, कई अन्य माध्यमों से पैसा कमा सकते हैं, शेयर मार्केट वगैरह से भी पैसा कमा सकते हैं, खुद का व्यापार है तो वहाँ पर भी अच्छा लाभ होगा। रिश्तों में प्यार बना रहेगा, रिश्ता मजबूत रहेगा, आपके, आप अपने रिश्ते में, में कहते हैं ना, एक अपनी अच्छी इमेज क्रिएट कर पाएँगे सभी के साथ। आपके पार्टनर से आपकी अच्छी बॉन्डिंग होगी, चाहे वो पति पत्नी का रिश्ता हो, चाहे प्रेमी प्रेमिका का हो या पार्टनरशिप का हो। जीवन साथी के साथ रोमांटिक पलों को भी बिताने के मौके मिलेंगे, रिश्ते में मजबूती आएगी, सेहत अच्छी रहेगी। अ, सेहत अच्छी है, कोई रोग वगैरह छोटा मोटा हो सकता है तो हो जाए, कोई बड़े रोग नहीं होगा, कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। फिर भी हर इंसान को अपनी सेहत पर नज़र बना के रखनी चाहिए। योग, प्राणायाम, सूर्य नमस्कार वगैरह करते रहिए, कभी कोई कष्ट नहीं आएगा। शुक्र जब भी सप्तम भाव में मार्गी होते हैं तो आपका एक आदर्श जीवन होता है, एक अच्छे जीवन को आप कहते हैं ना, जैसे अच्छा मैनेजमेंट करके चलते हैं, दूसरों की भलाई के बारे में सोचते हैं, रिश्तों की मजबूती को समझते हैं, एक दूसरे के प्रति दया होती है, सहानुभूति होती है, एक आनंदित जीवन जीने की इच्छा होती है जो आपको मिलता है। संकटों का सामना करने का आसान तरीका ढूंढ लेते हैं। परेशानियों से छुटकारा कैसे मिले इसके लिए आपको अपनी पत्नी से, अपने पति से सलाह करके आगे बढ़ने का मौका मिलता है। पति पत्नी एक दूसरे के साथ खूबसूरत पतलों पलों को बिताते हैं, चाहे हँसी हँसी की बात हो तो हंसेंगे, गम की बात है तो गम से निकलने का रास्ता ढूंढेंगे। सातवें घर का मार्गी जो शुक्र है रिश्तों में मजबूती देता है। आप अपने अपनी भलाई के लिए दूसरे के साथ विश्वासघात नहीं करते हैं, चाहे रिश्ते हों, चाहे काम हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे कहीं, यानी अपना फायदा देखा और दूसरे को गड्ढे में डाल दिया, ऐसा नहीं सोचते हैं। ये आपके अंदर अच्छी भावना पैदा होगी। आप रिश्तों को खराब नहीं करेंगे, बहुत जल्दी अलग नहीं होंगे, कोशिश करेंगे कि रिश्ता बरकरार रहे, छोटी-छोटी बातों पर बहस नहीं करेंगे। और रिश्ते में कोई आप बुरा किसी के कोई आपको ये नहीं कहेगा कि ये इंसान बहुत बुरा है। हाँ, जिनका शुक्र खराब होगा वो थोड़ी बुराई कर सकते हैं। शुक्र यहाँ पर बहुत अच्छे परिणाम देने वाले हैं। आप घरेलू मामले में आपके बहुत अच्छा रहेगा। आप अपनी जीवन साथी के ऊपर, अपनी पत्नी के ऊपर या अन्य महिलाओं के ऊपर थोड़ा पैसा ज़्यादा लुटा सकते हैं। व्यवसाय आपका अगर अपना है तो बहुत अच्छा चलेगा, शुक्र संबंधी व्यवसाय तो बहुत अच्छा चलेगा।
आप प्यार, इश्क, मोहब्बत, रोमांटिक जीवन को भी बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर निभाएंगे। और हाँ, बहुत ज़्यादा अगर शुक्र खराब होगा तो यही प्यार वासना में बदल जाएगा, उससे बचने की आपको ज़रूरत होगी। मीडिया, सोशल मीडिया से लाभ है, नौकरी में लाभ है, हर तरीके से लाभ है। कुंवारे हैं तो शादी हो सकती है, सुंदर पति या पत्नी मिल सकती है, यात्रा से लाभ है। अगर शादी हो चुकी है या शादी होने वाली है तो साले के साथ कोई बिजनेस मत करिएगा, किसी की कोई गारंटी मत लीजिएगा, सच्चा प्रेम आप करेंगे। माता पिता का ध्यान रखिए, धार्मिक स्थान पर किसी, किसी भी धार्मिक स्थान पर कांसे के बर्तन का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। और यहाँ पर आप कुछ अजीबोगरीब सपने भी देखेंगे और कोशिश करेंगे तो सपने पूरे भी हो जाएंगे, तो आपके लिए अच्छा ही कहा जाएगा, कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। शुक्र को अच्छा रखने के लिए अपने जीवन साथी का सम्मान करें, अपने आसपास सफाई रखें, पैसे का दुरुपयोग न करें और अपनी वासना को इतना न बढ़ने दें जिससे किसी का नुकसान हो। अगर आपकी जन्म कुंडली में यहाँ पर शुक्र अच्छे हैं तो वर्तमान में भी शुक्र अच्छे हैं, तो आपके लिए अच्छे रिजल्ट मिलना स्वाभाविक है। तो चिंता की आवश्यकता नहीं है। चार तारीख को गुरु भी वक्री हो रहे हैं, उनके भी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो कुल मिलाकर मकर राशि के आप हैं, साढ़े साथी का प्रभाव है, थोड़ा सा संभल के चलिए, लेकिन थोड़ा सा संभलने से, छोटे छोटे उपाय करने से आपके काम जरूर बन जाएंगे। निराश होने वाली ऐसी कोई बात नहीं है कि आपको दिक्कत आए। हाँ, जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं और आप आलसी हैं, आप मेहनत नहीं करते हैं तो बात एक अलग है, फिर आप परेशान हो जाएंगे। तो अपनी जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए दिए गए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं। हरिओम, नमस्कार।